प्रश्न प्रहर क उपयुक्त शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। नंबर वन, मंदिर में एक है, क्या है? पेड़ है। नंबर टू, बंटी का जन्मदिन मंदिर में मनाया गया। नंबर थ्री, टीचर जी बोली, अरे आज तो बंटी बाबू भी स्कूल आ गए। नंबर फोर, मंदिर के पेड़ पर बैठी बंदरिया बंटी की प्रतीक्षा कर रही थी। ख, सही कथन के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का निशान लगाइए। नंबर वन, बंदरिया ने बंटी के लिए अनेक उपहार खरीदे। ये कथन गलत है। नंबर टू, बंदरिया ने अनेक उपहार बंदरों में बांट दिए। ये कथन भी गलत है। नंबर थ्री, बंटी यूनिफॉर्म पहनकर स्कूल गया। ये कथन सही है। और नंबर फोर, विद्यालय विद्या का मंदिर होता है। ये कथन बिल्कुल सही है। ग, सही विकल्प के आगे टिक लगाइए। नंबर वन, राजू के घर के समीप है क्या? एक पार्क, एक मंदिर या एक स्कूल? तो एक मंदिर है। नंबर टू, बंटी किसके साथ स्कूल गया? बंदरिया के साथ, बंदर के साथ या कॉलोनी के बच्चों के साथ? तो बंटी कॉलोनी के बच्चों के साथ स्कूल गया। नंबर थ्री, टीचर द्वारा बंटी को दी गई पुस्तक में क्या था? बड़े बड़े पेड़ों के चित्र थे, मंदिरों के चित्र थे या जंगल व वन्य पशुओं के चित्र थे? तो उस पुस्तक में जंगल व अन्य पशुओं के चित्र थे। नंबर फोर, छुट्टी होने पर बंटी अकेला घर गया, बच्चों के साथ घर चल दिया या टीचर जी के साथ घर गया? तो बंटी बच्चों के साथ घर चल दिया। घ, पाठ के आधार पर वाक्यांशों का सुमेल कीजिए। तो सबसे पहले क्या है? आज क्या है? आज आज बंटी का जन्मदिन है। फिर सभी कॉलोनी वासी उपहार लेकर आए। उसके बाद बंदरिया ने सभी उपहार कॉलोनी के बच्चों में बांट दिए। बंटी ने जी भरकर भोजन किया और स्कूल से आते ही बंदरिया ने बंटी को गोद में भर लिया।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नंबर वन, सभी कॉलोनी वासियों ने किसका जन्मदिन मनाया? सभी कॉलोनी वासियों ने बंटी का जन्मदिन मनाया। नंबर टू, बंटी को कौन सा उपहार सर्वाधिक पसंद आया? तो बंटी को स्कूल यूनिफॉर्म, स्कूल बैग और पुस्तकें सबसे अधिक पसंद आए। फिर टीचर जी ने बंटी को क्या दिया? तो टीचर जी ने बंटी को सुंदर चित्र वाली एक पुस्तक दी, जिसमें जंगल व वन्य पशुओं के चित्र थे। नंबर फोर, बंटी को भोजन किसने खिलाया? तो बच्चों ने मिलकर बंटी को भोजन खिलाया। बाद में है, बंदरिया ने विद्यालय का क्या होना बताया? तो बंदरिया ने विद्यालय को विद्या का मंदिर बताया। भाषा बोध का समान अर्थ वाले शब्दों का सुमेल कीजिए। सबसे पहले है समीप। समीप का समान अर्थ का शब्द है नज़दीक। फिर है मुख। मुख यानी मुंह। फिर है स्वयं। स्वयं यानी अपने आप। प्रतीक्षा तो इंतज़ार। चित्र, तस्वीर और प्रसन्न यानी के खुश। ख, विपरीत अर्थ वाले शब्दों के जोड़े पर टिक लगाइए। तो सबसे पहले है छोटा तो लंबा, तो क्या ये सही है? तो ये सही है। फिर है रात और दिन, तो ये भी सही है। फिर है मोटा और पतला, ये भी सही है। फिर है निकट और दूर, ये भी सही है। फिर है टेढ़ा तो मेढ़ा, ये एक दूसरे के विपरीत नहीं है। फिर है चलना फिरना, ये भी विपरीत नहीं है। फिर है आगे तो पीछे, ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। और आखिर में है सच और मुझ, तो ये भी गलत है क्योंकि ये एक दूसरे के विपरीत शब्द नहीं है। क, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी लिखिए। बंदर तो बंदर का समानार्थी शब्द होता है वानर, पेड़ का समानार्थी होता है वृक्ष और हाथी का समानार्थी होता है गज। घ, निम्नलिखित शब्दों में किन स्वरों की मात्राओं का प्रयोग हुआ है लिखिए। सबसे पहला शब्द है समीप, तो समीप में जो म है इसमें बड़ी ई का प्रयोग हुआ है, इसीलिए हमने यहाँ पर बड़ी ई लिखा है। इसके बाद है राजू, राजू में आ और बड़े ऊ की मात्रा का प्रयोग हुआ है, इसीलिए यहाँ पर आ और ऊ लिखा गया है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर इन सभी शब्दों में कौन से स्वर की मात्राएं हैं वो स्वर यहाँ पर लिखने हैं। आओ सीखें क अपने विद्यालय के विषय में चार वाक्य लिखिए। यहाँ आपको आपके विद्यालय के विषय में चार वाक्य लिखने हैं। फिर है ख, निम्न पशु पक्षियों को अपनी पसंद के नाम दीजिए। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण है, बंदर को नाम दिया गया है बंटी। वैसे ही हाथी, शेर और मोर को आपको अपनी पसंद के नाम देने हैं। ग, निम्न के नाम लिखिए। ये क्या है? बंदर, पेड़ और मंदिर। तो यहाँ आपको ये तीनों नाम लिखने हैं। फिर है, बताइए निम्न पशु पक्षी किन देवी देवताओं की सवारी के रूप में जाने जाते हैं। तो मोर किसकी सवारी है? तो मोर भगवान कार्तिकेय की सवारी है। चूहा भगवान गणेश की सवारी है। हंस जो है वो देवी सरस्वती की सवारी है। और ये जो आप चित्र देख रहे हैं ये माँ दुर्गा की सवारी है। बाद में है, ऐसे चार पशुओं के नाम लिखिए जो प्रत्यक्ष रूप से मनुष्य के काम आते हैं। यानी कि जो पशु मनुष्य के काम आते हैं ऐसे आपको पशुओं के नाम लिखने हैं। तो ऐसे पशु कौन होते हैं? जैसे कि गाय, भैंस, घोड़ा और बकरी। ठीक है, तो ये नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं।